मनी रतनम की मल्टी स्टारर मागनम ओपस पॉनियन सल्वर पार्ट टू हो गई है रिलीज अब क्या पार्ट वन की तरह ये भी चा जाएगी या फिर चोल राज्ये की इस कहानी में है कोई जोल आए जानते हैं इस मूवी रिव्यू में एक नया मूवी रिव्यू इस हफते की बड़ी रिलीज है दो मल्टी लिंग्विल पान इंडिया पॉनियन सल्वर पार्ट टू ये कहानी है शडय अंत्र की ये कहानी है अधूरे प्यार की ये कहानी है विश्वास घात की चोल राज्ये के युवराज और सम्राट को मारने की साजश की कहानी है एक तरफ पांडय हत्यारे हैं जो नंदनी की राजनीती के साथ अधित्यकलिकरन अरुनमोली और सुन्दर चोल पर घात लगाए बैठे हैं और दूसरी तरफ परवतेश्वर के साथ के सहारे मधुरंतकन चोल समराज का राजा बनना चाहता है अब इन दो आपने PS1 नहीं देखी है PS1 देखिए ओनलाइन अवेलिबल है बाता से ये सो मुवी स्टार्ट होती है अधित्यकलिकरन और नंदनी के फ्लाश बैक से पहुत कम दायलोक्स पर काफी खूपसूरती के साथ मनी रतनम ने इनका प्यार दिखाया है और उसी खूपसूरती से वो दर्द भी दिखाया है जब नंदनी और आदित्यको अलग कर दिया गया ना तो नंदनी आदित्यको माफ कर पाई और ना आदित्यक खुद को In fact, climax तक भी जहां पर ये establish हो चुका था कि ये दोनों एक दूसरे से नफरत करते हैं, उनका प्यार बीच में आ गया. एक तरफ जहां, of course, Mani Ratnam's direction has done wonders, we can't ignore the exemplary work done by Aishwarya Rai Bachchan and Vikram. And it's not just about the chemistry. दोनों ने individually भी अपने characters की arch दिखाई है और वो काबिले तारीफ है. काबिले तारीफ तो actually सारे ही actors हैं, be it Karthi as Vaanarveer, Jayam Ravi as Arun Mooli, Trisha as Kundawai, Prakash Raj as Sundar Chol, और Shobhita as Vaanati. हर अपने character को बख खूबी निभाया है. And every character in this film is grand, and so has been almost each and every frame in this movie, which has been supported by the mind-blowing BGM. मतलब ये रवी वर्मन की cinematography और एयार रह्मान की जुगल बंदी के लिए तो बस हम इतना ही कह सकते हैं. मजा आया. मजा इस फिल्म के suspense में भी काफी आता है. Suspence around Nandini's lineage, suspense around Will Pony and Sylvan beat death, suspense around Aditya Kalikaran's next move. और इसी suspense के बीच में आते हैं emotions, drama, battle scene that add to the grandeur of the magnum opus. However, क्या लगभग धाई घंटे के फिल्म छोटी हो सकती थी? Yes. क्या climax, overwhelming लगता है? Yes. क्या end, थोड़ा जादा melodramatic है? Yes. But that's how it is in the novel as well. So, we can't blame the makers for this, I guess. And on this note, मैं नहा वशवश लेती हूं आपसे इजादत, मिलती हूं अगले हफते एक नए movie review के साथ. And तब तक के लिए, E-Times को subscribe करना ना भूले. क्यादा झादा मिलती है?